वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल तो कैसे हैं आप सभी लोग I hope कि आप सब ठीक होंगे तो गाइस मैं आपकी होस्ट रशीता शर्मा आज आपके लिए लेकर आ गई हूँ मज़िदार सा वीडियो एक और तो गाइस जैसा कि आप सुब को पता ही है हमारे चैनल पर हम आपक वेटिड है और तई एशिया कप के मैच इस ग्राउंड पर भी खेले जाने वाले हैं और आज हम इसी ग्राउंड के पिछ रिपोर्ट के बारे में बात करने वाले हैं तो आपको बता दे इस वीडियो में हम बात करेंगे शार्जा स्टेडियम के फैक्ट, स्टैट, यहां क के पिछ रिपोर्ट तो बैस शुरू करते हैं शार्जा स्टेडियम के फैक्ट से हम तो यह स्टेडियम ओपन हुआ था 1982 में इसकी सिटिंग कैपसिटी है लगबख 16,000 स्पेक्टेटर्स और इसके एंड्स के नहीं में पविलियन एंड और शार्जा क्लब एंड और इसकी केशन है शार्जा यूनाइटेड अरब एमिरेट और इसका टाइम जोन है यूटी सी प्लस 04 और यह होम ग्राउंड है यूए की टीम का और इस स्टेडियम में फ्लेड लाइट भी है तो गैस यह हो गए शार्जा स्टेडियम के फैक्ट अब हम चलते हैं अगली मज़ेदा मैचेस 25 खेले गए हैं बैटिंग फर्स्ट करने पर 15 जीते गए हैं बैटिंग सेकंड करने पर 9 और एक मैच यहां पर टाइब भी रहा है एवरेज स्कूर फर्स्ट बैट का 150 है हाइस यहां पर अफगानिस्तान की टीम ने बनाए है 215 रंस 6 विकेट पे और लोइस बनाए नीधर लैंड की टीम ने 44 रंस 10 विकेट पे अब बात करते हैं सो स्कूरिंग पैटर्न की सो बिलोव 153 पर 13 बार बनाए है स्कूर बटून 155 पांच बार वट्विवन 172 ने 5 बार और अब अब 190 यहां पर दो बार बन चुका है तो गाइस यह हैं हमारे टी 20 इंटरनेशनल के stats अब चलते हैं ODI stats पर तो ODI की अगर बात करें तो ODI के बहुत सारे मैट्स खेले गए हैं 232 एक टोटल जिसमें से 127 जीते गए हैं बैटिंग फस्ट किरने वाली टीम से और 103 जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली तीम ने और दो मैच यहां पर टाई भी रह चुके हैं एवरेज स्कोर फर्स्ट बैट का 226 है और हाइस यहां पर पाकिस्तान ने बनाए है 364 रंस 7 विकेट्स पे और लोएस यहां पर इंडिया की टीम ने बनाए है 54 रंस 10 विकेट्स पे स्कोरिंग पटरें पर चलते हैं तो बिलोव 200 बना है 76 बार स्कोर बट्वीन 200 अंट 249 72 बार स्कोर बट्वीन 250 अंट 299 69 बार और अबव 300 बनाए है यहां पर 15 बार तो यह हो गए गाई हमारे ओडिया इस टैट्स अब हम चलते हैं तो डोमेस्टिक के खेले गए हैं टोटल 66 मैच जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने पर 22 जीते गए हैं बैटिंग सेकंड करने पर 40 थे और एक मैच यहां पर भी टाई रहा चुका है एवरेज स्कॉर फर्स्ट बैट कब 155 है हाइए स्कॉरिया पर हमारी आई पेल की टीम ने बिकेट्स पर स्ट बाट करें तो बिलों 153 बार बना है स्कॉर बिट्वें 150 यह 169 थे पर बना है तो जैसा आप देख सकते हो T20 इंट्रनाशनल और डाइ में तो यही देखा गया है की बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जादा मैच जीती ए इस गाउंड पर लेकिन तो गाइज यह हो गए हमारे स्टैट्स अब हम आगे बढ़ते हैं तो गाइज आगे है हमारे पास वन अप दो मोस्ट इंटरेस्टिंग चीज इस विडियो की और वो है शार जहा क्रिकेट क्लब के पिछ रिपोर्ट यहां के पिछ का बियेवियर कहा है किसको सपोर्ट करती ह यहां के पिछ बैटर्स को या फिर बॉलर्स को तो आपको बता दे यहां के पिछ बैटर्स को जादा सपोर्ट करती है वो बहुत जादा अच्छा यहां पर परफॉर्म कर पाते हैं साथ ही साथ बहुत जादा रंस बना पाते हैं स्कोर्स बहुत अच्छे होते हैं यहां प करने वाली टीम जादा मैच जीत पाई है इस ग्राउंड पे तो गाइज यह थी यहां की पिछ रिपोर्ट आगे चलते हैं वेदर की अगर बात करें तो इस टाइम पर यहां का टेंप्रेचर होगा 38 डिग्री सेल्शियस के आसपरा स्पिस्पिटेशन वन परसेंट हुमिडिटी 52 परसेंट और विंड की स्पीड होने वाली है 24 किलोमेटर पर आर्ट तो गैस यह हो गई हमारी पिछ रिपोर्ट साथ हमने वेदर की इन्पोर्मेशन जान ली तो अग आ गया है हमारे रिकॉर्ड तो यहा देखते हैं नंबर वन पर नाइंटी न हुआ इалась वे में होंने रर्से抗श्रय स्पाकिस्तान के उसके बाद फिर थी है पाकिस्तान 472 ञंस वैस असके बाद आस एस जो आगना 179 पाकिस्तान और च्याष्ट जय सके बाद देख सकते हो टेस्ट में इस ग्राउंड पर पाकिस्तान ने बहुत ही जबर्दस के लाए टॉप टैन में पाकिस्तान की ऐसी टीम है जिसका सबसे जादा बार नाम आया है यहां पर तो गाइस आगे चलते हैं हमारे के नेक्स्क रिकॉर्ड की तरफ को नेक्स्त है हमारे पास और दी आइक हायग स्कोर है तो यहां प्र देखते है कि नमबर वन पर कौन है तो यहां पर भी है नमघर वन फर पाकिस्तान के 134 और सेवनऄट्स बड्स निज़ेलेंड के बनाएं उसके बाद है UAE 348 runs, 3 wickets vs. Namibia, उसके बाद है New Zealand, 338 runs, 4 wickets vs. Bangladesh, उसके बाद Pakistan, 337 runs, 5 wickets vs. West Indies, फिर है West Indies, 333 runs, 7 wickets vs. Sri Lanka, उसके बाद है Afghanistan, 333 runs, 5 wickets vs. Zimbabwe, उसके बाद Zimbabwe, उसके बाद Australia, फिर श्री लंका और Pakistan, तो गाइज यह है ODI के highest score, इसमें बहुत सरी रगलग टीम से जिन्नों नहीं हाँ पर highest score बनाए है, तो गाइज आगे चलते हैं, तो गाइज आगे है हमारे पाद शाजा स्टेडियम के T20 International के highest score, कि यहाँ पर किसने T20 में highest बनाए है, और जैसा कि आपको पता है, एशिया कप में भी T20 के ही format में होने वाले सारे मैचिस, तो इसको देखते है कि यहाँ पर किसने कितना highest बनाए है, तो गाइज जैसा आप देख सकते हो, नमबर वन पर अफगानिस्तान है, 215 रंस, 6 विकेट्स वर्सेज में जिंबावे के बनाए ह तो जैसा आप देख सकते हो, कि टॉप 10 में इस format में सबसे जादा नाम आया है अफगानिस्तान की टीम का, तो इससे पता चल रहा है कि अफगानिस्तान इस ग्राउंड पर T20 में बहुती जबर्दस्त खेलती है, तो इस बर अफगानिस्तान के मैचिस में देखना बहुत इ यह स्कोर बना पाएगी, या फिर नहीं, तो गैस यह हो गए हमारे T20 के भी रिकॉर्ट, तो आगे आगे है हम शाजा क्रिकेट स्टेडियम के टॉस फेक्टर पर, तो चलते हैं, जानते हैं, यहाँ पर टॉस फेक्टर क्या होने वाला है, तो जैसा आप देख सकते हो, हमार सेक्टने सकोर, हैरा ही है, तूसरे फॉर्मट और चलते हैं, बैटिंग पर सब्सक्राइब ऑछल चलते हैं, बैटिंग फर्स करने पर 122 जीते घए हैं Garrett पर 112 जीते घए हैं, आप देख सक्पस कर देख सक गर यहां, फराइज शेंग पर 122 अब चलते हैं, तो टी तूंट तीनों ही फॉर्मेट तो जैसा कि आप देख सकते हो टेस्ट में तो दोनों साइड एक्वल है क्योंकि बैटिंग फर्स्ट करने पर भी चार्ज जीते गए हैं बॉलिंग फर्स्ट करने पर भी चार्ज लेकिन ओडियाई और टी-20 की अगर बात करें तो यहां पर यही देखा बहुत जबर्दस परफॉर्म कर पाते हैं तो फिर यहां पर शार्जा ग्राउंड पर जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा वो फर्स्ट बैटिंग चूज करने वाला है तो गाइस यह थी पिछ रिपोर्ट शार्जा स्टेडियम की जो की UAE में सिच्वेटिड है और आपको इ वेडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना कमेंट करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है